हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियोस में हम लोग करने वाले हैं क्लास टू का मैथ, जो कि पेज नंबर आपका सत्रह का होगा। ठीक है, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है, काफ़ी कुछ सीखने को आपको मिलेगा इस वीडियोज़ में। तो बच्चों, यदि आप hamare chainal पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप ही के क्लास का यहाँ पर बिल्कुल फ्री में आपको सभी कोर्स उपलब्ध कराया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का क्लास। देखिए आज के क्लास में आपको करना क्या है, गिनिए और लिखिए। हम लोग करने वाले हैं पेज नंबर 17। आप अपना बुक खोल लीजिए, बुक में पेज नंबर 17 निकाल लीजिए। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पर आपको करना क्या है। यहाँ पर जो है ना, आपको यहाँ पे कुछ जो है कीलें दी गई है, उनको आपको जो है गिनना है, यानी माचिस की तिलियाँ हैं ये, इसको आपको गिनना है। गिन करके यहाँ पे आपको टोटल लिखना है। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ये वाले जो कील है इसमें दस कीले हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस कीले, यानी यहाँ पर दस है। और यहाँ पर देखिए कितना है, एक दो तीन है, तो यहाँ पर तीन है, तो दस कीले और तीन कीले मिल करके कितना हो गई, तेरह। दस और तीन मिल करके क्या हो गया, तेरह, इसलिए यहाँ पर तेरह लिखा गया है। इसी तरह से आपको करना क्या है, सभी कीलों को गिन करके आपको लिखना है। तो आपको तो पता चल गया ये वाला बंडल में कितना है, दस है, तो आप दस लिख लीजिए। और यहाँ पर कितना है, दो है, तो आप बताइए दस के और दो को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह और बारह, ग्यारह और बारह, यानी टोटल कितना आने वाला है, बारह। तो आप यहाँ पे बारह लिखेंगे। ठीक है बच्चों, उम्मीद है आपको समझ में आ गया है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि ये वाला बंडल बताइए कितना है, तो ये वाला बंडल हो गया आपका दस का, और ये वाला भी बंडल आपका हो गया दस का। तो दस और दस कितना हो गया, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और चौबीस, तो टोटल कितना हो गया, चौबीस। इसको भी हम जोड़ देंगे तो यहाँ पे टोटल हमारा आने वाला है चौबीस, तो हम लोग यहाँ पे फिल करेंगे चौबीस। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। अब आप बताइए ये वाला कितना है, दस का है, आपको पता है कि ये वाला दस का है। अब इसके बाद इसको गिनना शुरू कीजिए दस के बाद। ठीक है, सबसे पहले गिनिए क्या है, एक है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात है, तो आप यहाँ पे सात जोड़िएगा इसमें। ठीक है, सात जोड़ देने के बाद यहाँ पे कितना जाएगा, दस और सात मिल करके कितना हो जाएगा, सत्रह। लेकिन अगर आप इसे नहीं जोड़ पा रहे हैं तो आप क्या कीजिए, दस है, ये वाला बंडल दस है, तो दस के बाद यहाँ से गिनिए ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, यानी सत्रह हो गया, तो आप यहाँ पे सत्रह लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, उम्मीद है आपको समझ में आ गया है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट सवाल है, देखिए ये वाला बंडल है आपका दस का, तो आप दस लिख लीजिए। ठीक है, और ये वाला बंडल है दस का, तो दस यहाँ पे लिख लीजिए। ठीक है, और ये वाला गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः, तो टोटल कितना हो गया, छः। तो दस और दस बीस और छः छब्बीस, टोटल कितना हो गया, छब्बीस। अब आपको करना क्या है, अगर आप इस तरह से नहीं गिन पा रहे हैं तो आप यहाँ पे दस दस बीस, बीस के बाद गिनिए इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस, छब्बीस हो गया, आप यहाँ पे छब्बीस लिख लीजिए। ठीक है, चलिए ये वाला काफ़ी सिंपल है, देख लीजिए ये वाला कितना का बंडल है बताइए, दस का है, और ये वाला कितना का बंडल है, ये भी दस का है, तो दस और दस मिल करके कितना हो जाएगा, बीस, तो आप यहाँ पर बीस लिखेंगे। ठीक है बच्चों, उम्मीद है आपको समझ में आ रहा है। चलिए अपने नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं।
नेक्स्ट सवाल में है हमारा, ध्यान से देखिएगा। आपको तो पता है कि ये वाला कितना का है, बताइए। ये वाला दस का है, ये भी दस का बंडल है, ये भी दस का बंडल है और ये भी दस का बंडल है। तो दस दस बीस दस तीस दस चालीस, चालीस यहाँ पे हो गया। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, चालीस और आठ कितना हो जाएगा बच्चों बताओ। चालीस है और आठ है तो मिल के कितना हो गया फोर्टी एट, यानी कि अड़तालीस। ठीक है, इसी प्रकार से हम यहाँ पे गिनेंगे। बताइए ये वाला कितना का है, ये दस है, ये भी दस है, ये भी दस है, ये भी दस है। तो दस दस बीस दस तीस और दस चालीस और ये वाला दस पचास और एक मिलकर कितना हो जाएगा बच्चों इक्यावन, मिलकर कितना हो जाएगा इक्यावन। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। जैसा आपको पता है कि ये वाला दस का है, ये भी दस का है, ये भी दस का है, ये भी दस का है, तो दस बीस तीस और दस क्या हो गया चालीस। अब इसको गिनिए, इकतालीस बयालीस तैंतालीस चौवालीस पैंतालीस छियालीस सैंतालीस, दो चार छः एक सात, तो चालीस यहाँ था और सात यहाँ है, तो चालीस और सात मिलके कितना हो जाएगा बच्चों सैंतालीस। ठीक है बच्चों, चलिए ये वाला को गिनना है, दस है, बीस है, तीस है, चालीस है और ये वाला दस, पचास, टोटल कितने हो गए पचास, और यहाँ पे दो है इक्यावन और एक बावन। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया आपको। चलिए, यानी यहाँ पे आपको बावन लिख देना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट सवाल है दस बीस तीस चालीस पचास, ये सब दस दस का है बंडल, तो आपका यहाँ पे टोटल कितना हो गया पचास। अब चलिए इस वाले को देखते हैं, दस बीस तीस चालीस पचास और एक तीन यहाँ पे है, तो इक्यावन बावन और एक तिरपन, टोटल कितना हो गया बच्चों तिरपन। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया है। समझ में आ गया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। चलिए इस वाले पेज पे हम लोग देखेंगे, गिन कर देखेंगे बच्चों। तो आपको तो पता है ये वाला कितना है बताइए, दस, ये दस, ये दस, ये दस, ये दस, तो टोटल कितना हो गया दस बीस तीस चालीस और दस पचास, इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन, टोटल कितना हो गया बच्चों पचपन। तो आपको पचपन यहाँ पे लिख देना है। चलिए नेक्स्ट है हमारा दस बीस तीस चालीस पचास, ठीक है, दस दस करके इसे जोड़ेंगे, उसके बाद आपको करना क्या है, इसे गिनना है। पचास के बाद इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन छप्पन संतावन अंठावन, टोटल कितना हो गया फिफ्टी एट। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। हमारा अगला सवाल है, इसे गिनिए, दस है, बीस तीस चालीस पचास, टोटल बंडल कितने हो गए पचास। फिर एक एक करके गिनिए, इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन और छप्पन, तो टोटल कितना हो गया छप्पन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट को गिनेंगे हम लोग, दस बीस तीस चालीस पचास इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन छप्पन संतावन अंठावन उनसठ, ठीक है, यानी उनसठ हो रहा है। एक बार फिर से गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो पचास और नौ मिलाकर कितना हो जाएगा बच्चों, उनसठ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट है दस बीस तीस चालीस पचास। ठीक है बच्चों, अब ये देखिए यहाँ पे दस दस का बंडल है, पाँच बंडल है, दस दस का बंडल है तो पाँच बंडल है, दस यहाँ है, दस यहाँ है, दस यहाँ है, दस यहाँ है और दस यहाँ है, तो दस बीस तीस चालीस और एक पचास। इसके बाद गिनिए इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन छप्पन सत्तावन, यानी फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद चलिए बच्चों इसको गिनते हैं हम लोग, दस का है बीस तीस चालीस पचास साठ, यानी टोटल बंडल कितना हो गया साठ। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको समझ में आ गया है। समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you.